हरि ओम नमस्कार। 23 जून 2024 का दैनिक राशिफल आज हम जानेंगे, पर सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आज के पंचांग की। 23 जून 2024 का पंचांग। आज दिन रविवार, आषाढ़ मास और कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है। द्वितीय तिथि 24 जून 2024 की सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद तृतीया तिथि लग जाएगी। आज शाम पाँच बजकर तीन मिनट तक पूर्वाखाड़ा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद उत्तराखाड़ा नक्षत्र आएगा। योग ब्रह्म करण तैतिल रहेगा। चंद्रमा आज धनु राशि में रात दस बजकर अड़तालीस मिनट तक संचरण करेंगे, उसके बाद चंद्रमा मकर राशि में संचरण करेंगे। आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर दो मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। त्रिपुष्कर योग आज शाम पाँच बजकर तीन मिनट से चौबीस जून सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। राहु काल आज शाम पाँच बजकर उनचास मिनट से शाम सात बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। तो ये था आज का पंचांग। अब बात करेंगे दैनिक राशिफल की। 23 जून 2024 का दिन सभी राशियों के लिए कैसा रहेगा, किन राशियों को होगा लाभ और किन को सावधान रहने की जरूरत रहेगी, आज इसकी चर्चा करेंगे। तो बिना देरी किए हुए आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए 23 जून 2024 का दिन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। आज आपके पराक्रम में वृद्धि रहेगी। आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी आज रहने वाली है। एनर्जेटिक आज आप फील करेंगे। खुद की ऊर्जा को सही दिशा में लगाने का आपका आज प्रयास रहेगा। पिता से आज आपके संबंध अच्छे रह सकते हैं। अगर पहले से कोई प्रॉब्लम चल रही थी, रिश्तों में किसी प्रकार की अनबन चल रही थी, तो पॉसिबिलिटी है कि आज के दिन आपका उनके साथ जो वैचारिक मतभेद है वो दूर हो जाए। पिता की ओर से लाभ प्राप्ति के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। पराक्रम में वृद्धि होने की वजह से भाग्य आपका साथ देगा। जितनी आप मेहनत करेंगे, भाग्य आपका उतना ही फल प्रदान करेगा। प्रिय दर्शकों, अगर आप आज के दिन कोई निवेश करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आज के दिन आपके निवेश के लिए ठीक रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन ठीक रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा जातकों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा और वहीं कारोबारियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है।
ध्यान रखें कि अपने क्रोध पर आपको नियंत्रण पाने की ज़रूरत रहेगी। किसी भी प्रकार का वाद विवाद आपको नहीं करना है, ना ही किसी वाद विवाद में आपको पड़ना है। उपाय जो आज के दिन आपको करना है वो ये है कि आपको आज के दिन भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में जाकर वहाँ पर पीले रंग की मिठाई अर्पित करनी है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपका आज सामान्य रहेगा और लव रिलेशनशिप के लिए आज का दिन बेहतर रहने वाला है। आपके लव पार्टनर आपकी बातों की ओर आज ध्यान देते हुए आपको नजर आएंगे। आज के दिन के लिए आपका शुभ अंक है चार और शुभ रंग आपके लिए है गुलाबी। आइए अब बात कर लेते हैं अगली राशि की, यानी कि वृषभ राशि की। 23 जून 2024 का दिन वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, आइए जान लेते हैं। वृषभ राशि वालों के वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आज आपका सुखद रहेगा। परिवार को लेकर थोड़ी सी परेशानी या कोई पारिवारिक समस्या आज आपके मन को परेशान कर सकती है। यात्राएं आपके लिए शुभ रहेंगी। कोई यात्रा आप कर सकते हैं, कामकाज से रिलेटेड भी कोई यात्रा आप आज कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें निवेश की तो निवेश आज के दिन आप कर सकते हैं। निवेश के लिए आज का दिन आपका ठीक रहने वाला है। कारोबारियों की बात करें तो हो सकता है आज के दिन आपके कारोबार में कोई रुकावट या परेशानी देखने को आपको मिले, परंतु अपने बुद्धिमत्ता से, अपने ज्ञान से आज के दिन आप हर समस्या को, हर परेशानी को पार कर सकेंगे। वहीं अगर लव रिलेशनशिप की बात करें तो लव रिलेशनशिप में किसी प्रकार की परेशानी, किसी प्रकार की अनबन दिखाई दे रही है या फिर विश्वास में कमी, लव पार्टनर्स के बीच विश्वास में कमी दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य को लेकर भी आपको लापरवाही करने से बचना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी किसी प्रकार की परेशानी, कोई जुकाम, इन्फेक्शन या फिर सांस से संबंधी कोई प्रॉब्लम आपको अगर है तो आपको अपना ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। उपाय जो आज के दिन आपने करना है वो ये है कि आपने शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर गंगा जल अर्पित करना है। प्रिय दर्शकों, आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है हरा और शुभ अंक आपके लिए है पाँच।
आइए अब बात कर लेते हैं mithun rashi की। mithun rashi वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का ये दिन। प्रिय दर्शकों, आज के दिन पारिवारिक जीवन आपका सुखद दिखाई दे रहा है। परिवार वालों का सपोर्ट आपको प्राप्त हो सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में अगर पहले से कोई परेशानी चल रही थी तो उसमें सुधार आपको आज नजर आ सकता है। वैवाहिक जीवन आपका आज सुखद रहेगा। वैवाहिक जीवन का आप आज आनंद मनाएंगे। प्रिय दर्शकों, कारोबारियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा। कोई अच्छी डील आपको आज प्राप्त हो सकती है। कोई अच्छी डील आज आप कर सकते हैं। लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। निवेश आज के दिन आप कर सकते हैं। निवेश करने के लिए आज का दिन ठीक रहेगा। प्रिय दर्शकों, आलस से आपको बचना चाहिए। मेहनत आप करते रहें, तभी जाकर आपको आपके भाग्य का साथ प्राप्त होगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। कला से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बेहतर रहने वाला है। वहीं अगर बात करें वैवाहिक जीवन की तो मैंने पहले ही बताया है, वैवाहिक जीवन में आपको सुधार नजर आएगा। उपाय जो mithun rashi के जातकों ने आज करना है वो ये है कि आज के दिन आपने दो रोटी बनाकर घर से लेकर जानी है और गौ माता को अपने हाथ से खिलानी है। इससे आपका आज का दिन अच्छा रहेगा। लव रिलेशनशिप की बात करें तो लव रिलेशनशिप आज के दिन आपका सामान्य रहेगा। नौकरी पेशा जातकों के लिए भी आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है हरा और शुभ अंक आपका है छः। चलिए बात कर लेते हैं kark rashi की। kark rashi वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का ये दिन। kark rashi वालों को अपने स्वास्थ्य में थोड़ी सी कमी आज के दिन नजर आ सकती है। स्वास्थ्य को लेकर आपने कोई भी लापरवाही नहीं बरतनी है। खासकर जिन लोगों को सांस से संबंधी यानी कि ब्रीदिंग प्रॉब्लम अगर है या फिर किसी प्रकार से उनको कोई इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, आँखों की प्रॉब्लम है या फिर सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है, साइनस की प्रॉब्लम है, उन्हें तो अपना ख्याल ज़्यादा रखने की आवश्यकता रहेगी। शत्रुओं पर आज आप हावी रहेंगे। खर्च अधिक आज आप कर सकते हैं, इसलिए सोच समझकर आपको खर्च करना है। फालतू का खर्च करने से आपको बचना चाहिए। कोई वाहन आदि अगर आप चलाते हैं तो वाहन आदि भी आपको ध्यान से, सावधानी से चलाना चाहिए। किसी प्रकार की उदासी या मानसिक चिंता आज आपको बनी रह सकती है। ओवरथिंकिंग से आपको बचना चाहिए। ज़्यादा सोच विचार, ज़्यादा सोचना और नेगेटिव सोचना ये आपको परेशान कर सकता है। प्रिय दर्शकों, विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आप जितनी मेहनत अपनी पढ़ाई में करेंगे उतना आपको फल प्राप्त होगा। उपाय जो kark rashi के जातक आज करेंगे वो ये है कि आपको आज के दिन शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कनेर के पीले पुष्प अर्पित करने हैं। आप सात पीले कनेर के पुष्प शिवलिंग पर आज अर्पित कीजिए। भोलेनाथ की कृपा आप पर रहेगी और आपका आज का दिन अच्छा व्यतीत होगा। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। वही नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो उनके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपका आज सामान्य रहेगा। आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है गोल्डन और शुभ अंक आपके लिए है दो। आइए अब बात कर लेते हैं singh rashi की। singh rashi वालों के लिए 23 जून 2024 का ये दिन कैसा रहेगा, चर्चा शुरू करते हैं। प्रिय दर्शकों, आज के दिन के लिए आपका लव रिलेशनशिप बहुत अच्छा जाने वाला है। आपके पार्टनर, लव पार्टनर आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। आप दोनों के बीच में एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपको आज देखने को मिल सकती है। अगर कोई परेशानी आपके लव रिलेशनशिप में पहले से चल रही थी तो उसमें किसी प्रकार की इम्प्रूवमेंट आज आपको देखने को मिल सकती है। वहीं अगर बात करें व्यापारियों के लिए तो व्यापारियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा। लाभ प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। अपने कार्यस्थल पर मान सम्मान की प्राप्ति आपको हो सकती है। किसी प्रकार की एप्रिसिएशन आज आपको प्राप्त हो सकती है। विद्यार्थियों के मन में थोड़ी सी चंचलता रह सकती है, परंतु अगर आप अपना फोकस बनाए रखेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट, बेहतर परिणाम मिलेंगे। उपाय जो singh rashi के जातकों को आज करना चाहिए वो ये है कि आज आपको अपनी माता के चरण स्पर्श करने चाहिए। पारिवारिक जीवन की बात करें तो वहाँ पर थोड़ा सा उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकता है, परंतु जीवन साथी के साथ आज आपका जो दिन है वो अच्छा रहेगा। जीवन साथी का सपोर्ट आपको आज प्राप्त रहेगा। प्रिय दर्शकों, आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है लाल और शुभ अंक आपके लिए है तीन। निवेश अगर आप करना चाहते हैं तो आज के दिन आप निवेश कर सकते हैं। निवेश करने के लिए आज का दिन आपका ठीक रहेगा। चलिए अगली राशि की बात करते हैं। जानते हैं kanya rashi वालों के लिए 23 जून 2024 का ये दिन कैसा रहेगा। प्रिय दर्शकों, आज के दिन आपको अपनी माता के स्वास्थ्य में सुधार नजर आ सकता है। माता के साथ अगर आपके संबंधों में किसी प्रकार की परेशानी चल रही थी तो वो परेशानी भी आज दूर हो सकती है। आप दोनों के जो वैचारिक मतभेद हैं वो दूर होते दिखाई दे रहे हैं। रिश्तों में थोड़ी सी मधुरता आज आपके आ सकती है।
माता के आशीर्वाद से ही आज का दिन आपका बेहतर रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, kanya rashi के जातकों के लिए सुख सुविधाओं में वृद्धि नजर आ रही है। भूमि, भवन, वाहन आदि के सुखों में भी वृद्धि आपके लिए आज दिख रही है। किसी प्रकार की डील प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपकी आज हो सकती है, या फिर कोई नया वाहन आदि भी आज आप खरीद सकते हैं जो कि आपके लिए अच्छा रहने वाला है। वहीं अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आपको आवश्यकता रहेगी। वाहन आदि चलाते समय विशेष सावधानी आपको बरतनी है। शत्रु आपसे दबकर रहने वाले हैं। कारोबारियों की बात करें तो कारोबारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन बेहतर रहने वाला है। किसी प्रकार के प्रमोशन के चांसेस भी आपके लिए बन रहे हैं। प्रिय दर्शकों, आज के दिन जो उपाय आपने करना है वो ये है कि आपने आज गौ माता को अपने हाथ से बनी हुई रोटी खिलानी है। आज के दिन के लिए आपका शुभ अंक है पाँच और शुभ रंग आपका है फिरोजी। आइए अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का ये दिन। प्रिय दर्शकों, अध्यात्म की ओर आपका रुझान बढ़ सकता है। भाग्य आपका भरपूर साथ आपको प्रदान करेगा, परंतु आपको मेहनत करते रहना है। देखिए, हो सकता है कि आप मेहनत करने से जी चुराएं, परंतु ऐसा आपको नहीं करना है। जितनी आप मेहनत करेंगे उतना ही आपको भाग्य सपोर्ट करेगा। इसलिए अपने भाग्य का भरपूर साथ प्राप्त करने के लिए आपको मेहनत करते रहना है, अपने पराक्रम को बढ़ाना है। आज के दिन अपने छोटे भाई बहनों के साथ भी आपके संबंधों में मधुरता नजर आ रही है। अगर कोई परेशानी पहले से चल रही थी अपने छोटे भाई बहनों के साथ आपकी, तो वो परेशानी आज दूर हो सकती है और आपके छोटे भाई बहनों को भी आज के दिन सफलता प्राप्त हो सकती है। कोई छोटी यात्रा आप आज के दिन कर सकते हैं जो कि आपके लिए लाभदायक रहेगी। करियर से रिलेटेड, काम से रिलेटेड भी कोई यात्रा आज आप कर सकते हैं। वहीं अगर वैवाहिक जीवन की बात करें तो हो सकता है कि आपके लाइफ पार्टनर के साथ आप के बीच कुछ अनबन चल रही हो या फिर आपके मन में ऐसा भाव आ रहा हो कि आपके लाइफ पार्टनर थोड़े से डोमिनेटिंग नेचर के हैं या फिर आजकल आपको डोमिनेट करने का प्रयास कर रहे हैं, परंतु आपको इन बातों पर ध्यान ना देते हुए अपने रिश्ते को प्रेफरेंस देनी है और अपने रिश्ते को ठीक रखने का भरसक प्रयास करना है। शत्रु आपसे दबकर रहने वाले हैं। वहीं अगर बात करें विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों की पढ़ाई में किसी प्रकार की रुकावट या फिर पढ़ाई में कंसंट्रेशन की कमी नज़र आ रही है। आपको कोशिश करनी है अपने कंसंट्रेशन लेवल को इंक्रीज करने की। उपाय जो तुला राशि के जातकों ने आज करना है वो ये है कि आज के दिन आपने हनुमान चालीसा का तीन बार पाठ करना है। निवेश के लिए आज का दिन आपका ठीक रहेगा, आप निवेश कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें लव रिलेशनशिप की, तो लव रिलेशनशिप में भी किसी प्रकार की परेशानी आपके दिखाई दे रही है। किसी प्रकार की अनबन या मिसअंडरस्टैंडिंग आपके और आपके लव पार्टनर के बीच में दिखाई दे रही है। प्रिय दर्शकों, आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है पर्पल और शुभ अंक आपके लिए है सात। आइए बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का दिन। प्रिय दर्शकों, आज के दिन आपकी वाणी प्रभावशाली रहेगी। आप अपनी वाणी से लोगों के मन में एक अलग स्थान बना सकते हैं। लोगों का मन आपकी ओर आकर्षित होगा। पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन आज आपका सुखद रहेगा। आपके परिवार वाले आज आपकी कोई बात मान सकते हैं। माता के साथ भी आपके संबंध आज अच्छे नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि आपकी माता आज के दिन आपकी कोई बात मान जाए। परिवार वालों का पूर्ण सहयोग आज आपको प्राप्त होगा। वहीं अगर बात करें विद्यार्थियों की, तो हो सकता है कि विद्यार्थियों के मन में किसी प्रकार का भटकाव रहे और वो अपने गोल से डिस्ट्रैक्ट हो जाएं। इसलिए आपको अपने मन को एकाग्र करने की आवश्यकता रहेगी। कारोबारियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा और वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन ठीक-ठाक रहेगा। प्रिय दर्शकों, स्वास्थ्य का आपने ख्याल रखना है। अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई भी परेशानी आपको लगती है तो उसको लेकर लापरवाही नहीं बरतनी है।
वाहन आदि चलाते समय भी आपने सावधानी रखनी है, ध्यान से वाहन चलाना है। प्रिय दर्शकों, वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन वृश्चिक राशि वालों का अच्छा रहेगा। और वहीं लव रिलेशनशिप की बात करें तो लव रिलेशनशिप में किसी प्रकार की परेशानी, वैचारिक मतभेद नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि आपकी तरफ से ट्राई किया जाए, एफर्ट लगाए जाएं लव रिलेशनशिप को ठीक करने के, परंतु परिणाम कुछ ज़्यादा अच्छे दिखाई नहीं दे रहे हैं। उपाय जो वृश्चिक राशि के जातकों ने आज करना है वो ये है कि आज आपने शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करना है। प्रिय दर्शकों, आज के दिन के लिए आपका शुभ अंक है नौ और शुभ रंग आपके लिए है क्रीम। आइए अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का ये दिन। प्रिय दर्शकों, शत्रु की बात करें तो आपके शत्रु आपसे दबकर रहने वाले हैं, शत्रु आज आपके शांत रहेंगे। वही बात करें विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। अपनी पढ़ाई की ओर फोकस्ड नजर आ रहे हैं और अपनी मेहनत और अपनी लगन से सफलता प्राप्त करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं बात करें छोटे भाई बहनों के साथ आपके संबंधों में किसी प्रकार की परेशानी आज दिखाई दे रही है, या फिर हो सकता है कि पहले से ही आपके छोटे भाई बहनों के साथ कुछ परेशानी चल रही हो। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन धनुराशि वालों का आज सामान्य रहेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन ठीक रहने वाला है। और वहीं कारोबारियों की बात करें तो उनके लिए भी आज का दिन ठीक ठाक रहेगा। लव रिलेशनशिप में थोड़ी सी कहा सुनी या किसी प्रकार के वैचारिक मतभेद आपके अपने लव पार्टनर के साथ दिखाई दे रहे हैं, परंतु आज आप में दूसरों को मोटिवेट करने की क्षमता रहेगी। दूसरों को सही सलाह देते हुए आज आप दिखाई दे रहे हैं। एक पॉजिटिविटी, एक उत्साह आज आपके मन में रहने वाला है, जो कि आपके मन को शांत और प्रसन्न रखने वाला है। उपाय जो धनु राशि के जातकों ने आज करना है वो ये है कि आज आपको सूर्योदय के समय भगवान सूर्य नारायण को अर्घ देना है। आज के दिन के लिए आपका शुभ अंक है एक और शुभ रंग है ब्राउन। प्रिय दर्शकों, जिन जातकों को ब्रीदिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, साइनस की प्रॉब्लम है, किसी प्रकार की इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, उन्हें आज के दिन अपना खास ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। निवेश आप आज के दिन कर सकते हैं। चलिए अगली राशि पर बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए 23 जून 2024 का ये दिन कैसा रहने वाला है? प्रिय दर्शकों, आज के दिन आपके मन में एक परेशानी, कंफ्यूजन और अशांति बनी रह सकती है। मन में किसी ना किसी प्रकार की दुविधा आपके आज बनी रह सकती है। वहीं अगर बात करें माता के स्वास्थ्य की, तो माता के स्वास्थ्य को लेकर कोई चिंता आपको आज रह सकती है या माता के स्वास्थ्य में किसी प्रकार की कमी आपको आज देखने को मिल सकती है। खर्चों में वृद्धि भी आज आपके हो सकती है, इसलिए फालतू खर्च करने से, अधिक खर्च करने से आपको बचना चाहिए। वहीं बात करें अगर स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आपको आज आवश्यकता होगी। किसी ना किसी प्रकार से स्ट्रेस, किसी ना किसी प्रकार से कोई स्वास्थ्य को लेकर चिंता आपको खुद के लिए भी बनी रह सकती है। प्रॉपर्टी आदि से रिलेटेड अगर कोई प्लान आपके दिमाग में चल रहा है या कुछ आप सोच रहे हैं, तो उस प्लान को आगे बढ़ाने की आपको ज़रूरत रहेगी। उस प्लान को आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें लव रिलेशनशिप की, तो लव रिलेशनशिप आपका अच्छा दिखाई दे रहा है। अपने लव पार्टनर के साथ आपके रिश्ते सुखद दिखाई दे रहे हैं। वहीं बात करें अगर शत्रुओं की, तो शत्रु आपसे दबकर रहने वाले हैं। शत्रुओं पर आप हावी रहेंगे। उपाय जो मकर राशि के जातकों ने आज करना है वो ये है कि आपने आज शिवलिंग पर थोड़ा सा शहद अर्पित करना है। प्रिय दर्शकों, वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी परेशानी आपके नजर आ रही है। आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में भी किसी प्रकार की कमी आपको दिखाई दे सकती है या फिर उनके साथ आपके रिश्तों में किसी प्रकार की परेशानी आपको आज दिखाई दे सकती है। आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है नीला और शुभ अंक आपका आज रहेगा ग्यारह। चलिए अब बढ़ते हैं अगली राशि की ओर, यानी कि कुंभ राशि की तरफ। कुंभ राशि वालों के लिए 23 जून 2024 का दिन कैसा रहेगा जान लेते हैं। कुंभ राशि के जातक आज निवेश कर सकते हैं। बड़े भाई बहनों के साथ आपके रिश्तों में सुधार नजर आ रहा है, उनका सहयोग आपको प्राप्त होगा। अगर किसी प्रकार की कोई परेशानी आपके और उनके बीच में चल रही थी तो वो परेशानी भी दूर होती आज दिखाई दे रही है। लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कारोबारियों के लिए भी दिन ठीक है और जो लोग नौकरी करते हैं उनके लिए भी आज का दिन ठीक रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी अच्छे योग बन रहे हैं। अपनी द्वारा की गई मेहनत का उन्हें फल प्राप्त होगा। जो गोल्स उन्होंने अपने निर्धारित किए हैं, उन गोल्स को, उन लक्ष्य को वो प्राप्त करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उपाय जो कुंभ राशि के जातकों ने आज करना है, वो ये है कि आज के दिन आपने अपनी माता के चरण स्पर्श करने हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो कुंभ राशि वालों का वैवाहिक जीवन आज सामान्य रहेगा। लव रिलेशनशिप आपका अच्छा नजर आ रहा है। आज के दिन के लिए आपका शुभ अंक है नौ और आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है सुनहरा। चलिए अब बात कर लेते हैं अगली राशि की, यानी कि मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 23 जून 2024 का ये दिन? प्रिय दर्शकों, आज के दिन भाग्य का आपको साथ प्राप्त होगा, मेहनत करने पर सफलता प्राप्त होगी। निवेश करने के लिए आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। कामकाज में तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं। वहीं बात करें विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों के लिए भी सफलता के योग बन रहे हैं। विद्यार्थियों को अपने द्वारा की गई मेहनत का फल शुभ प्राप्त होगा। प्रिय दर्शकों, लव रिलेशनशिप की बात करें तो लव रिलेशनशिप के लिए भी आज का दिन बेहद अच्छा रहने वाला है। आपके पार्टनर आपके लिए लकी साबित होने वाले हैं। आपके लव पार्टनर आपके कामकाज को लेकर भी सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर बात करें पिता की, तो पिता के स्वास्थ्य में सुधार आज के दिन आपको नजर आ सकता है और पिता को भी अपने कार्यों में आज के दिन सफलता प्राप्त हो सकती है। आर्थिक स्थिति की बात करें तो मीन राशि वालों की आर्थिक स्थिति आज ठीक रहेगी। भौतिक सुखों में भी आपकी आज वृद्धि नजर आ रही है। प्रिय दर्शकों, उपाय जो आपने आज करना है वो ये है कि एक लोटे में आपने थोड़ा सा शुद्ध जल लेना है और उस जल में थोड़े से साबुत चावल के दाने डाल लेने हैं। ग्यारह दाने आप साबुत चावल के डाल लीजिए उसमें, फिर वह जल आप शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। इससे भोलेनाथ की कृपा आपको प्राप्त होगी और आपका आज का दिन बेहतर जाएगा। आज के दिन के लिए आपका शुभ रंग है मैजेंटा और शुभ अंक आपके लिए है दस। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।